दोस्तों UPSC आज बारत का टफेश एक्जाम है और अगर आप UPSC की तयारी कर रहे हो तो आपने ओजासर का नाम तो जरूर सुना होगा ओजासर के काफी सारे स्टुडेंट्स आज IAS और IPS ओफिसर्स हैं आज के इस वीडियो में हम ओजासर की लाइफ स्टुरी जानेंगे इस कहानी की शुरुआत होती है उत्तरप्रदेश के गोंडा शहर में जहां ओजासर का जन्म हुआ ओजासर का पूरा नाम अवद प्रताब ओजा है इनके पिता पोस्ट ओफिस में काम करते थे और इनकी माताजी एड़ोकेट लॉयर है ओजासर बच्पन से ही पढ़ाई में एक बहुत ही अच्छे सुडेंट थे इन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई फातीमा हाइ स्कूल से पूरा किया ओजासर बच्पन से ही एक IAS ओफिसर बनना चाते थे जिसकी प्रिपेरेशन के लिए वो दिल्ली जाना चाते थे बगर उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो दिल्ली जाकर पढ़ाई कर सके उनके पिता ने अपना एक घर बेच कर उने दिल्ली पढ़ने बेजा दिल्ली आने के बाद ओजासर दिन रात UPSC की पढ़ाई में लग गए मगर ओजासर अपने आखरी अटेम में भी मेंस नहीं निकाल पाए जिसकी वजासर आपी उदास रहने लगे लेकिन उनकी फैमिली की financial condition खराब होने की वजासर एक बार में विटर का काम करने लगे इसके बाद उनके एक दोस्ट जो अलाबाद में coaching institute चलाते थे उनसे उनने अपने coaching institute में पढ़ाने का उपर आया और उजासर उनके coaching institute में पढ़ाने चले गए पहले दिन जब उजासर वहाँ पढ़ाने गए तब वहाँ के आधे बच्चों ने coaching center छोड़ दिया क्योंकि उजासर बच्चों को ज़ादा पढ़ाते थे फिर उनने समझ आया कि पढ़ाते कैसे है और उजासर बच्चों को पढ़ने का तरीका और उनकी गल्दिया बताने लगे इसके बाद उजासर ने बहुत से coaching institute में पढ़ाया जैसे कि वाजी राम I.S. Academy, टानक के I.S. Academy और फिर आगे चलकर उन्होंने मनजारी उजासर से शादी कर ली जिससे उन्हें तीन बेटी हुई जिनका नाम पीहू, बुलबुल और गुंगुन है ओजासर के YouTube चैनल का नाम रे अवद ओजा है जिस पर आज एक लाग से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स है दोस्तों ओजासर अपने यूनिक टीचिंग स्टाइल के वज़ा से आज पूरे भारत में मश्यूर है